ये हरा हरा सा दिखने वाला जादुई पराठा इतना ज़्यादा मज़ेदार और इतना ज़्यादा हेल्दी है कि आपके सर से लेकर पाँव तक आपको जितने भी विटामिन्स, मिनरल्स और पोटेशियम की ज़रूरत होगी वो सबको फुलफिल करेगा और इतना ज़्यादा टेस्टी है ना कि बच्चे टिफ़िन में भी लेके जाएंगे और घर आके भी इसे ही खाने की डिमांड करेंगे।
Hello everyone, welcome back to my channel creative class Sarika और मैं हूं SARIKA। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की इस बहुत ही मजेदार सी रेसिपी की।
और इस जादुई और सबसे ज़्यादा हेल्दी पराठे को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है मूंग की दाल। इसमें किसी तरीके के आटे का इस्तेमाल नहीं किया है, मैदे का यूज़ नहीं किया है। मैं इसे मूंग की दाल से बनाऊंगी। आप इसको और भी कई सारे तरीक़ों से बना सकते हैं जो मैं आपको वीडियो में बताऊंगी, तो पूरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा। मैंने मूंग की दाल को आधे घंटे पहले भिगो दिया था और ये मैंने आधा कप मूंग की दाल ली है। अच्छे तरीके से धो के भिगोने के बाद हम इसको डाल देंगे एक मिक्सी के जार में और यहाँ पर इसमें बाइंडिंग के लिए मैं ले रही हूँ थोड़ी सी सूजी। सूजी के बजाय आप पोहा ले सकते हैं, गेहूं का आटा ले सकते हैं, बाजरी ज्वार का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। ये सिर्फ बाइंडिंग के लिए है और सूजी डालने से ना थोड़ी सी क्रिस्पनेस भी आएगी। तो मैंने आधा कप मूंग की दाल के साथ आधा कप ही सूजी डाला है। चौथाई कप जितना पानी डालकर हम इसको पीसेंगे। अभी पीसते समय थोड़ा सा पानी डालना है क्योंकि बाद में भी हम इसमें पानी का यूज़ करेंगे, क्योंकि जो सूजी होती है वो बहुत सारा पानी अब्जॉर्ब करती है। अब एक बड़ी सी बोल ले लीजिए और इसमें डाल दीजिए सारा का सारा पेस्ट। एकदम बढ़िया से पिस गया है मूंग की दाल। यहाँ पर पीली वाली मूंग की दाल के बजाय आप छिलके वाली हरी मूंग की दाल भी यूज़ कर सकते हैं। पेस्ट को निकाल लिया है बोल में। अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी ताकि जो पेस्ट है वो वेस्ट ना हो जाए। तो लगभग चौथाई कप जितना पानी फिर से ऐड किया है। टोटल मैंने लगभग आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी का यूज़ किया है। कंसिस्टेंसी आप ध्यान से देखिएगा। इसको टेस्टी बनाने के लिए मैंने आधा टुकड़ा प्याज का लिया है बारीक कटा हुआ, और अब मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो आधा टुकड़ा हरी मिर्च का। ये कम तीखी वाली मिर्च है, आप अपने हिसाब से तीखा कर सकते हैं। एक टीस्पून सफ़ेद तिल ऐड किया है। अब इसमें और ज़्यादा हेल्दी और बहुत ही न्यूट्रिशंस बनाने के लिए मैंने लिया है ये moringa leaf powder nature sure का। ये उन्हीं पत्तियों को सुखाकर बनाया जाता है जिसे आप ड्रम स्टिक, सहजन या सरगवा कहते हैं। इसमें संतरे से सात गुना ज़्यादा विटामिन सी, केले से पंद्रह गुना ज़्यादा पोटेशियम और बहुत सारा विटामिन जैसे कि vitamin A, vitamin B six, vitamin C और मैग्नीशियम, पोटेशियम, आयरन भर भर के होता है। रोज़ाना इसके इस्तेमाल से आपकी बॉडी में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है, अर्थराइटिस, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम से भी आपको बचा के रखेगा। साथ ही साथ इसे वेट लॉस के लिए भी यूज़ किया जा सकता है, जो आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को मेंटेन रखेगा, एलडीएल कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी ये कम करता है। और अगर आपको डायबिटीज़ या फिर थायराइड जैसी प्रॉब्लम है तो भी आप इसे यूज़ कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल लगेगा ये। नेचर श्योर का मोरिंगा लीफ इसे आप आटा में भी मिक्स कर सकते हैं, ये हंड्रेड परसेंट प्योर है। इस पूरे बॉक्स में ये नेचर श्योर का एक मोरिंगा लीफ पाउडर का पैकेट, एक छोटा सा हनी का पैकेट, एक छोटा सा चम्मच और एक ब्रश मिलता है, क्योंकि इसे आप अपनी स्किन, अपनी हेल्थ के साथ साथ अपने हेयर में भी अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसकी पूरी डिटेल वीडियोस भी मैं आपको बताऊंगी मोरिंगा लीफ के यूजेस। ये जो यहाँ पर बुकलेट दी गई है इसमें कई सारे तरीक़ों से यूज़ करने का तरीका बताया गया है और साथ ही साथ ये गवर्नमेंट अप्रूव्ड लैब से टेस्टेड सर्टिफिकेट भी इसमें मिल जाता है।
मल्टीपल वे में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए पैकेट को खोल दिया है मैंने और इसमें से नाप कर हम एक या दो चम्मच ये मोरिंगा लीफ पाउडर को हमारे इस बैटर में ऐड करेंगे। आप इसे नॉर्मल रोज़ जो रोटी बनाते हैं उसमें डाल सकते हैं, बेसन का चीला या फिर किसी भी नाश्ते में बनाएं तो टेस्ट के साथ साथ आप हेल्थ को भी इम्प्रूव कर सकते हैं। अब इसमें पाउडर डालने के साथ साथ थोड़े से बारीक कटी हुई धनिया के पत्ते ऐड किया है, थोड़ा सा चाट मसाला, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक डालकर इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अगर चाट मसाला नहीं है तो आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं और अगर चाट मसाला घर पर बनाना चाहते हैं तो रेसिपी का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। बिल्कुल मार्केट से टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया चाट मसाला बना सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है मैंने। थिकनेस आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है और बहुत गाढ़ा भी नहीं है। बढ़िया से पाउडर को मिलाइए हमारी दाल वाले मिश्रण के साथ। आप सोच रहे होंगे पता नहीं ये टेस्टी होगा या नहीं, ये इतना ज़्यादा टेस्टी है कि मेरे बच्चे स्कूल टिफ़िन में भी लेके जाते हैं और घर आके भी वही बोलते हैं कि ग्रीन वाला पराठा खिलाओ। बढ़िया से मिला लिया है मैंने, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि मैंने कुछ दिन पहले मोरिंगा लीफ से रेसिपी बनाई थी तो बहुत सारे लोगों के कमेंट आए थे कि मेरे पास मोरिंगा लीफ अवेलेबल नहीं है, तो आप ये पाउडर मंगा के भी अपनी रेसिपी बना सकते हैं। चलिए अब फटाफट से बैटर हमारा तैयार हो गया है तो अब इसको कुक करेंगे बिना देर किए। तो मैंने नॉन स्टिक तवा लिया है, इस पर थोड़ा सा घी या तेल या बटर कुछ भी आप लगा लीजिए या फिर आप बिना तेल घी के भी इसको बना सकते हैं अगर नॉन स्टिक पैन में बना रहे हैं तो। पैन को अच्छे से गर्म कीजिए और अब इस तैयार किए हुए बैटर का एक से दो करछी हम इसमें डालेंगे। साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, पतला छोटा बड़ा, या फिर आप इसको अप्पे पैन में भी डाल सकते हैं, वैसे भी ये बन जाता है। इडली स्टैंड में डालकर इडली भी बना सकते हैं, मतलब बहुत सारे आप तरीके से इसको ट्राई कर सकते हैं। एक साइड सिकने के लिए हम इसको ढक देंगे और फ्लेम को कम कर देंगे। जैसे ही सिक जाएगा वापस घी तेल कुछ भी नहीं डालना है, बस ये अच्छे तरीके से कुक हो गया है, ऊपर के लेयर अच्छे से ड्राई हो गई है तो इसको टर्न कर दीजिए और देखिए कितना अच्छे से सुनहरा हुआ है। अब इसको दबा दबा कर दोनों साइड अच्छे से उलट पलट के पका लीजिए। बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी और बहुत बहुत हेल्दी ये मोरिंगा पराठा तैयार है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप वेट लॉस जर्नी में हैं तो आपकी रेसिपी बहुत यूज़फुल है। आप सुबह नाश्ते में खाइए, भर भर के आपको एनर्जी और प्रोटीन मिले। और बस वापस इसी तरीके से सारे पराठे बना लेंगे और ये लीजिए, इतना ज़्यादा टेस्टी और इतना ज़्यादा मज़ेदार, देखने में भी काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है। सारे के सारे मज़ेदार पराठे तैयार है बिना कोई आटा गूथे और बिना बेले, एकदम मूंग की दाल से बन के तैयार है। तो बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस भी है, हेल्दी भी है और पेट भी भरने वाली रेसिपी है ये। कैसी लगी ज़रूर लिख के बताइए। इसको मैं गर्मा गर्म पराठे को सर्व करूँगी ठंडी ठंडी दही और खट्टी मीठी इमली की चटनी के साथ। आपको ये रेसिपी पसंद आई तो अपने ढेर सारे फ्रेंड्स फैमिली को शेयर कीजिएगा। मैं आपको दिखाती हूँ कि ये पराठे कितने ज़्यादा सॉफ्ट और कितने ज़्यादा मज़ेदार दिख रहे हैं। एकदम नरम होते हैं और जैसे जैसे ठंडे होते ना जाते हैं ना वैसे ही और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं।
ये nature sure moringa leaf powder को ऑर्डर करने के लिए लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से ऑर्डर कर सकते हैं। और जल्दी से बनाइए। आप ये वीडियो कहां से देख रहे हैं मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। मैंने इसे कुछ दिन पहले अपने पिगमेंटेशन के लिए भी यूज़ किया था और इसका रिजल्ट अमेजिंग है। यूज़ कैसे करना है इसे देखने के लिए मेरे Instagram handle sarika beauty tips पर आएँ, लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में ही दे दिया है। तो जल्दी से जल्दी से बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। कल फिर मिलूंगी अगली एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.